हेलो दोस्तों दोस्तों Wine making के इस चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में चेक करेंगे कि देसी खांड में ज़्यादा मीठा होता है या फिर आम शुगर में ज़्यादा मीठा होता है। क्योंकि दोस्तों हम जब भी वाइन बनाते हैं तो हर एक शुगर का अलग अलग ग्रेविटी आता है। तो ये देसी खंड का अलग ग्रेविटी होता है और जो आम रसोई में उपयोग होने वाली खंड होती है, ये शुगर होती है, इसका अलग ग्रेविटी आता है। तो दोस्तों आज हम यही चेक करेंगे कि किसकी ग्रेविटी ज़्यादा आती है। यह देखिए दोस्तों, ये आम शुगर है जो आम रसोई में उपयोग होती है। दोस्तों ये देखिए, ये देसी खंड है, ये आयुर्वेदिक होती है। यह दोस्तों रेट में भी थोड़ा महंगा होती है, तो इससे वाइन बनाने में क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया आती है। तो दोस्तों हम आधा लीटर पानी में ये देसी खंड और ये आधा लीटर पानी में ये आम शुगर को घोल कर इसकी ग्रेविटी चेक करेंगे। तो चलिए दोस्तों इन दोनों का पहले जो कर लेते हैं। हमने 200-200 ग्राम ये दोनों देसी खंड और ये आम शुगर लेना है। तो दोस्तों हम दोनों शुगर को आधा आधा लीटर पानी डालकर डिसॉल्व कर लेते हैं। बाद में हम दोनों की ग्रेविटी चेक करेंगे। तो दोस्तों हमने दोनों शुगर को घोल लिए हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर में आ चुके हैं। अभी हम इनका टेम्परेचर नापेंगे, फिर हम इनकी ग्रेविटी चेक करेंगे। दोस्तों ग्रेविटी चेक करने से पहले इनका टेम्परेचर ज़रूर देखना चाहिए। ये गोल का टेम्परेचर 25 सेल्सियस के आसपास रहना चाहिए। तापमान ज़्यादा हो या कम हो तो वो सही रीडिंग नहीं बताता है, इसलिए इसका टेम्परेचर ज़रूर चेक कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारे शुगर के गोल का टेम्परेचर ये देखिए पूरा 25 सेल्सियस है, तो हमको इतना ही चाहिए था। तो अभी हम इसकी डेंसिटी चेक कर लेते हैं। दोस्तों रसोई में आम उपयोग होने वाली शुगर का डेंसिटी ये देखिए 1108 आया है। तो दोस्तों अभी देसी खंड का ग्रेविटी भी चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों इसको एक बार मैं धो लेता हूँ सादा पानी से, फिर हम एक देसी खंड का ग्रेविटी चेक करते हैं।
तो दोस्तों देसी खांड का gravity वन वन ट्वेंटी आया है, यानी एक एक दो जीरो आया है। तो दोस्तों आम शुगर का gravity one one zero eight आया था, तो उसका काफ़ी कम है इसके मुकाबले ग्रेविटी। तो दोस्तों ये देसी खांड में ज़्यादा मीठा होता है। दोस्तों इसका रेट तो उससे ज़्यादा है आम शुगर से, लेकिन दोस्तों इसमें मीठा ज़्यादा होता है और दोस्तों इससे क्वालिटी भी ज़्यादा बढ़िया आता है वाइन का। ये देखिए दोस्तों आम शुगर वाले गोल में पीलापन सा नज़र आ रहा है, एक कलर सा नज़र आ रहा है। लेकिन दोस्तों ये देखिए ये देसी खंड वाला गोल ये बिल्कुल साफ़, ये क्लियर है। ये देखिए इसमें कोई भी कलर नज़र नहीं आ रहा है, ये ज़्यादा बढ़िया रहता है। यह जो रसोई में आम उपयोग होने वाली खांड है, शुगर है, ये केमिकल प्रोसेस से तैयार होती है, यानी कि इसमें काफ़ी केमिकल डले होते हैं। लेकिन जो आयुर्वेदिक देसी खांड होती है ये बिल्कुल देसी तरीका से ये ग्रामीण इलाकों में तैयार होती है, इसमें कोई भी केमिकल्स वगैरह नहीं डले होते। तो दोस्तों आप वाइन बनाते हो तो देसी खांड उपयोग करके देखिएगा, आपको फ़र्क नज़र आएगा। यह दोस्तों देसी खांड आपको आम ही पंसारी की दुकान से मिल जाएगा या करियाना स्टोर से भी आम ही मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। धन्यवाद दोस्तों।